नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? यूपीपीसीएस के द्वारा एक बहुत ही बेहतरीन वैकेंसी, जो बोल सकते हो कि ऐसे बच्चे जो टेक्निकल हैं या ऐसे बच्चे जो टाइपिंग और स्टेनो वाले हैं, उनके लिए ये कोई वैकेंसी कलेक्ट्रेट से कम नहीं है। वो जो रुतबा है, वो जो इकसान है, जो सैलरी है, और सबसे बड़ी बात कि इस बार इतनी ज़्यादा संख्या में पद आ रहे हैं और वो भी आपके लिए गेस्टेड हो गए हैं। मतलब जो पद है 4800 ग्रेड पे की वैकेंसी, गेस्टेड ऑफिसर, जबरदस्त ड्रीम जॉब, एकदम ऐसा रुतबा कि आप हमेशा मंत्रियों के बीच में, जो टॉप ब्यूरोक्रेट्स होते हैं उनके बीच में आप हमेशा रहोगे और खुद भी एक ब्यूरोक्रेट ही कहलाओगे। तो ये जो वैकेंसी है यूपीपीसीएस की APS है, अपर निजी सचिव additional private secretary की बात किया जाए यहाँ पे। और ये सबसे बड़ी बात है कि अब हम लोग जब ये वैकेंसी कब आ रही है आपको आशीष सर ने बता दिया होगा। ये वैकेंसी आपकी मुश्किल से 2 वीक के अंदर या 3 वीक के अंदर हो सकता है, मई लास्ट तक या फिर आपका जून के महीने में सुनाई को पड़ जाए। और अब ज़्यादा समय भी नहीं बचा है, मतलब कि इस वैकेंसी को वैसे भी यूपीपीसीएस बहुत बहुत तेज हो चुका है, एक साल में वैकेंसी क्लियर करवा रहा है, तो समय ज़्यादा नहीं बचा है। और जब समय ज़्यादा नहीं बचा है तो लगातार बच्चे ये पूछते हैं कि सर इसकी तैयारी हम कैसे करें। तो इसके लिए एक बहुत ही समग्र रणनीति आपके लिए एक बहुत बढ़िया कि कहाँ से आपको तैयारी करना है, क्या कंटेंट होना चाहिए, किस विषय पे आपको ज़्यादा मेहनत करनी है, कहाँ से नंबर ज़्यादा उठते हैं और किस विषय को हमें छोड़ना है, उसके लिए रिसोर्सेज, सब कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो यदि आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब और से कर लीजिएगा और पूरी वीडियो को इत्मीनान से देखिएगा। मैं इसमें इसके ये चर्चा करने वाला हूं कि जीएस का लेवल क्या होने वाला है, हिंदी डिस्क्रिप्टिव आएगी क्योंकि वो कहां से तैयार करें, दूसरी बात जो कंप्यूटर है वो कब पढ़ें, कब से पढ़ना चालू करें, इसका प्रैक्टिकल एग्जाम होता है, कट ऑफ कितनी जा सकती है, पिछली बार क्या कट ऑफ रही है, स्टेनो अगर नहीं सीखे हैं तो क्या करना है, स्टेनो सीखे तो क्या करना है, कंप्यूटर में हमें क्या पढ़ना है, कंप्यूटर की स्पेलिंग ये आर एक्स्ट्रा हो गया उस पर दिमाग मत लगाइएगा, हिंदी रिटर्न और बुक्स क्या होनी चाहिए। तो एक एक करके हम लोग देखेंगे, लेकिन इससे पहले आपको मैं बता दूं कि इसका जो एग्जाम सिलेबस और पैटर्न है वो क्या है। अभी तक जो इसका पेपर होता आया है इसमें 3 स्टेजेस होते हैं। 3 स्टेजेस में एक आपका प्रीलिम्स होता है जिसमें जीएस और हिंदी का पेपर होता है। दूसरे स्टेज में आपका स्किल टेस्ट होता है जिसे आप मेंस बोल सकते हो, उसमें आपका आंसू लिपि की परीक्षा होगी, स्टेनो की परीक्षा होगी, हिंदी की भी होगी, इंग्लिश ऑप्शनल है, चाहो तो दो चाहो तो ना दो, दोगे तो थोड़ा ज्यादा आपको अधिमानी अर्हता मिल जाए, प्रायोरिटी मिल जाएगी ऐसे बोल सकते हो, या आपको अलाउंसेस वगैरह ज्यादा मिल जाते हैं जैसा कि नोटिफिकेशन में पिछली बार था। और अगर नहीं देते हो तो कोई बात नहीं, आपको एक जॉब तो यूपी सेक्रेटरीट या फिर आपका यूपीपीएससी कमीशन या फिर आपका एक सही जगह पे पोस्ट आपको यहाँ पे मिलने वाली ही है। और सबसे अच्छी बात है कि इतनी रुतबा वाली पोस्ट मिलने वाली है। तीसरा जो आता है कि तीसरा स्टेज आपका है वो कंप्यूटर का है और ये आपका टर्मिनल टेस्ट होता है, मतलब कि आपके कंप्यूटर के स्क्रीन पे आपके प्रैक्टिकल एग्जाम करवाए जाएंगे।
अब सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे आपको सिलेबस पता होगा। इसमें सबसे अच्छी बात यह है, इसमें स्ट्रेटेजी की अगर मैं बात करूं तो ज्यादा इसमें बताने की जरूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि आयोग ने इसको खुद ही डिवाइड कर रखा है और ये भी आपको बता रखा है कि आपको पढ़ना क्या है। अगर आप एक नजर में देखोगे तो इसमें देखो जीएस के सिलेबस में एब्रीविएशन, इसे हम लोग बोलते हैं फुल फॉर्म, एब्रीविएशन को बोलते हैं फुल फॉर्म। आप ऐसे समझो किसी का फुल फॉर्म हो। फेमस बुक्स एंड ऑथर, ये जीए का टॉपिक होता है। हिस्ट्री में आपका रेफरेंस टू एंशिएंट, मिडिवल और आपका मॉडर्न इंडिया। साइंस यानी कि विज्ञान, ज्योग्राफी, और ज्योग्राफी में भी यूपी से ज्योग्राफी ज्यादा पूछता है, इंडियन ज्योग्राफी बहुत कम पूछता है, वर्ल्ड ज्योग्राफी ना के बराबर पूछा जाएगा, जिसने जिक्र ही नहीं किया है। या फिर आपका पॉलिटी, इसके बाद आपका स्पोर्ट्स, दो टॉपिक आपका, एक आपका करंट बचता है, एक आपका क्या बचता है इंपॉर्टेंट सिटीज, मेमोरियल्स और बिल्डिंग, उसके बाद आपका आता है मैथ्स। तो अगर मैं इसे थोड़ा सा आपको बाइफर्केट करके बोलूं कि कौन कौन से सेक्शन को आपको पढ़ना है, तो एक सेक्शन तो आपका जनरल अवेयरनेस है, एक सेक्शन आपका जनरल अवेयरनेस है। आप सिलेबस को ऐसे समझो, शॉर्ट में समझो, प्लस करंट अफेयर्स, और इससे आपके बनेंगे, इससे आपके लगभग 50 क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। दूसरा पार्ट जो आपका है वो आपका जीएस है, इससे आपके 40 क्वेश्चन बनेंगे। और तीसरा जो आपका है वो है मैथ्स है, और इससे आपके क्या बनेंगे, 10 क्वेश्चन बनेंगे। ये आपका पेपर 1 है, ये आपका पेपर 1 आपको ऐसे पढ़ना है। और पेपर 1 में ये जो 50 क्वेश्चन है, ये जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स पढ़ना है। मतलब आप जनरल अवेयरनेस की बात करो तो वो मोस्टली करंट अफेयर्स ही होता है। आप करंट अफेयर्स को ज्यादा से ज्यादा थोड़ा पढ़ने का प्रयास करो। और करंट अफेयर्स भी जिसने वैसे तो दिया इंपॉर्टेंट इवेंट नेशनल और इंटरनेशनल 10 नंबर का, लेकिन जब इंपॉर्टेंट सिटीज की बात कर दिया, बिल्डिंग की बात कर दिया, तो ऐसा होता है कि करंट से क्या होता है, क्वेश्चन पूछ लेता है। तो जब आपको इंपॉर्टेंट बिल्डिंग पढ़ना है तो इंपॉर्टेंट बिल्डिंग में करंट से संबंधित सारी चीज पढ़ लो। और इसके अलावा जो भारत में प्रसिद्ध मोन्यूमेंट्स हैं, जो बिल्डिंग्स हैं, जो स्टैच्यूज हैं, उनको आपको पढ़ना है। जैसे आप स्टैचू ऑफ यूनिटी वगैरह के बारे में अच्छी खासी जानकारी यहाँ पे रखोगे तो आपका ये वाले टॉपिक कवर हो जाएंगे। ऐसे बुक्स एंड ऑथर में जैसे जितने भी इंपॉर्टेंट बुक्स है, ठीक है, ये एक्सपेरिमेंट ऑफ my truth वाली जो आपकी किताब है महात्मा गांधी जी की, ये आपकी जैसे पिछली बार पूछा था, तो ये सारे आपके जो पुरानी भी किताबें हैं या फिर जो आपकी करंट में भी नई किताबें पब्लिश होती रहती हैं, उनसे क्वेश्चन आपके क्या होते हैं, बुक्स से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऐसे अगर एब्रीविएशन की बात किया जाए तो एब्रीविएशन में आपको बता दूं कि ये जनरली कंप्यूटर के टर्म्स ज्यादा पूछता है। कंप्यूटर के टर्म्स जैसे आपसे पिछली बार सिम का फुल फॉर्म पूछा था, है ना, या फिर आपका एटीएम का फुल फॉर्म पूछा था। ऐसे ही आपके जितनी भी नई चीजें आती जाती हैं, जैसे यूपीआई का फुल फॉर्म पूछ ले, अभी नया चला हुआ है, ये सारी चीजें आपसे क्या होती हैं, एब्रीविएशन फुल फॉर्म पूछता है। और ये टेक्निकली ज्यादा होती है, ये टेक्निकली ज्यादा होती हैं, या फिर कोई ऐसी चीज जो आपके किसमें हो, करंट में मौजूदा समय में चल रही हो उससे संबंधित आपका पूछता है। तो ये भी आपका करंट अफेयर्स के पार्ट में मैंने रख दिया है क्योंकि आपको 50 क्वेश्चन यहीं पे कवर करना है। तो जो आपको 50 क्वेश्चन है ये आपको कहां से कवर करना है, ये आपको करंट अफेयर और आपको जनरल अवेयरनेस वाले टॉपिक से कवर करना है। दूसरा आपका जीएस है, और जीएस में भी आपको ये 40 पढ़ना कहां पे है, आपको यूपी की ज्योग्राफी केवल पढ़ना है, यूपी की ज्योग्राफी पढ़ना है, आपको मॉडर्न इंडिया पढ़ना है। क्या पढ़ना है, मॉडर्न इंडिया पढ़ना है, ये आपको ज्यादा पढ़ना है। तीसरे में आपको बात करूं तो पॉलिटी आपको कंप्लीट पढ़नी है, पॉलिटी आपको कंप्लीट पढ़नी है। और चौथे विषय की बात करूं तो आपको फिजिक्स पढ़ना है। क्या पढ़ना है, फिजिक्स प्लस आपको बायो में केवल डिजीजेस और विटामिन्स, डिजीजेस और विटामिन वाला पार्ट पढ़ना है। अगर इतना आप पढ़ लेते हो तो इस 40 में 30 प्लस नंबर आपका यहां से आ जाएगा। मतलब मैं केवल टॉपिक बता रहा हूं, ये जीएस में भी ऐसा नहीं है कि आपको पूरा भूगोल, आपका विश्व का भूगोल पढ़ना है, इतिहास में विश्व का इतिहास पढ़ना है, एंशिएंट मिडिवल टॉपिक उसने लिखा है, बट आपको मॉडर्न इंडिया से क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिलेंगे। और ऐसे पॉलिटी तो आपको सारे के सारे लगभग 100 अनुच्छेद तक आपको पढ़े लेना है, यहां से आपके क्वेश्चन अच्छे खासे पूछेंगे। साइंस इसने लिख तो रखा है, लेकिन साइंस के 10 क्वेश्चन पूछा जाएगा, और साइंस के 10 क्वेश्चन में अगर बात किया जाए तो ज्यादा जो पार्ट होंगे वो आपके डिजीज, विटामिन और फिजिक्स के कुछ पार्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक आध क्वेश्चन आपकी केमिस्ट्री के भी होते हैं, बट ये कॉमन होते हैं, ऐसा नहीं कि आपको बहुत डीप में पढ़ना है। इसके बाद आपका आता है मैथ। बहुत सारे बच्चों को जो एपीएस की तैयारी करते हैं मैथ एक डर सा लगता है, लेकिन मैं आपको मैथ में इतना बोलूंगा कि आप केवल एक टॉपिक पढ़ लो, सिंप्लीफिकेशन, एक टॉपिक आप सिंप्लीफिकेशन पढ़ लो, दूसरा टॉपिक आप रेशियो पढ़ लो, ठीक है, और तीसरा आप परसेंटेज पढ़ लो। ये केवल 3 टॉपिक अगर आप पढ़ लोगे तो 10 में से कम से कम 8 प्लस नंबर आ जाएंगे, इस बात की भी गारंटी है, क्योंकि उसने जनरल अरिथमेटिक लिखा है, एक अच्छा 8 तक लिखा है, और उसमें क्या आता है, सिंप्लीफिकेशन ही ज्यादा पार्ट आता है। सिंप्लीफिकेशन में भी जैसे किसी सीरीज का सम पूछ लिया, जैसे कोई आपका क्या पूछ लिया, x plus 1 upon x के फॉर्मूले पे कोई चीज पूछ लिया, तो आपके बेसिक कैलकुलेशन पे आपका क्या होता है, ये क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन बेस्ड पे पूछा जाता है। बाकी रेशियो में सिंपल रेशियो निकालना पूछ लेता है, और परसेंटेज में सिंपल परसेंटेज, हालांकि पिछली बार परसेंटेज नहीं था, बट जब बेसिक अरिथमेटिक बोलता है तो परसेंटेज आपने सबसे ज्यादा चांसेस होता है कि पूछ सकता है। इससे संबंधित चैप्टर प्रॉफिट एंड लॉस के time and work, time speed distance से भी उठ सकता है। तो अगर कंप्लीट इसके सिलेबस की बात करो तो इसमें टाइम स्पीड डिस्टेंस भी हो गया, टाइम एंड वर्क भी हो गया, इसमें आपका प्रॉफिट एंड लॉस भी हो गया, ये आपके चैप्टर होते हैं, और एक चैप्टर आपका एवरेज हो गया। इतने चैप्टर हैं जिनमें से ये 3 चैप्टर आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो अगर सिलेक्शन लेना है, क्योंकि एक चीज समझना कि इसका जो सिलेबस है, इसका सिलेबस दो पार्ट में है, एक तो आपका जीएस है और दूसरा आपका हिंदी है। जीएस तो आपको उतना रोल प्ले नहीं करेगा, और जीएस में लगभग बच्चों के नंबर में बहुत ज्यादा अंतर भी नहीं आएगा। कारण उसका यही है कि यहाँ पे जीएस सबके लिए आसान है, ये वाली जो जीएस है सबके लिए आसान है। दिक्कत कहां पे आएगी, दिक्कत आएगी हिंदी, और हिंदी में दिक्कत इसलिए आएगी क्योंकि ये पेपर है सब्जेक्टिव।
सब्जेक्टिव कहने का मतलब हो गया कि डिस्क्रिप्टिव, आप इसे ज्यादा अच्छे से बोल दो, है ना। डिस्क्रिप्टिव पेपर है, रिटन पेपर है, आपको लिखित रूप में उत्तर देना पड़ेगा। मुहावरे भी पूछेगा तो उसका मुहावरा आपको लिखना देगा, उसका उपयोग आपको लिखना पड़ेगा। विलोम पूछेगा तो विलोम उसके सामने लिखना पड़ेगा। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आपको उसके सामने लिखना पड़ेगा। संक्षेपण आपको अलग से करना पड़ेगा। ऐसे ही आपको जो गद्यांश होंगे उसको भी अलग से करना पड़ेगा। एक बार मैं आपको हिंदी का सिलेबस दिखा देता हूँ। ये थोड़ा बहुत आरओ की तरह मिलता जुलता है, लेकिन आरओ से अलग है, क्योंकि अगर यहाँ पे आप देखोगे तो 8 टॉपिक है और 3 घंटे का ये पेपर होगा। 100 नंबर का ये भी है, 100 नंबर का पहला पेपर भी है, 100 नंबर का दूसरा पेपर भी है। लेकिन इसमें जो सबसे ज्यादा आपके मार्क्स में वेटेज है वो 20 अंक का आपका क्या है यहाँ पे अपठित गद्यांश है और 25 अंक आपका निबंध है, जो कि हिंदी का विषय नहीं है। निबंध आपका हिंदी का विषय नहीं है, निबंध आपका बेसिक कंप्रहेंशन का, समझ का और अपनी अभिव्यक्ति को प्रकट करने का एक विषय है, जो आप कितना करंट के चीजों से या फिर कितना सामाजिक रूप से या कितना टेक्निकली आप अपने आप को अपडेट रखते हैं वो आपका बढ़ाता है। तो इसे तो हम अलग रखेंगे। 25 से पूरे 200 पैटर्न में 175 आपको पढ़ने वाली एकदम जो किताबी ज्ञान होना चाहिए वो होना चाहिए, और ये आपका व्यवहारिक ज्ञान होता है। 25 क्वेश्चन आपको ये अलग से तैयार करना होगा, उसका भी तरीका मैं आपको बताता हूं। अब रही बात बाकी टॉपिक में, तो गद्यांश, अपठित गद्यांश में ये कोई बहुत हार्ड टॉपिक नहीं है, बट आपको क्योंकि ऑप्शन टिक नहीं करना है, आपको उसका उत्तर लिखना है, इसलिए यहाँ पे चैलेंजेस नए होते हैं और इस पे बहुत साउंड प्रैक्टिस मांगता है। ऐसे ही संक्षेपण है, तो संक्षेपण में ऐसा नहीं कि आपको क्या दिए विकल्प दे देगा, बहुविकल्पियों में से एक विकल्प आपको चूज करना है, यहाँ पे लिखना पड़ेगा और लिखने में आपकी वर्तनी अशुद्धि होती है, लिखने में आपका ग्रामेटिकल मिस्टेक होता है, अभ्यास अगर आपका नहीं होता है तो आप लिख नहीं पाते हो, आप उसका 1/3 में उसे संक्षिप्त करना है वो नहीं कर पाते हो। तो ये भी एक बहुत अच्छी टॉपिक आपकी होती है जिसमें आपको प्रैक्टिस मांगता है। उसके बाद पत्र एवं कार्यालय विभिन्न पत्रों का आलेख, इस पे आपका डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है कि पत्र क्या है, सूचना क्या है, पत्र और असूचना के बीच में अंतर क्या है, उसको आप एग्जाम्पल के साथ समझाओ, एग्जाम्पल के साथ आप लिखो। तो आरओ में भी ऐसा क्वेश्चन पूछता है लगभग, और यहाँ पे भी आपके पत्र के 10 अंक पूछेगा, यहाँ पे सिंगल क्वेश्चन होगा। अच्छा, जैसे संक्षेपण है, इससे भी आपका सिंगल एक क्वेश्चन होगा। अपठित गद्यांश का एक आपका गद्यांश होगा या दो होगा मैक्सिमम, और उस पर 5-5 या 10 क्वेश्चन होंगे। ज्यादा चांसेस होते हैं कि 2 गद्यांश होते हैं और 5-5 क्वेश्चन होते हैं। 5-5 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, मतलब 10-10 नंबर का आपका होता है। टोटल 20 आपका ये रहेगा। मुहावरे एवं लोकोक्तियां, इसमें आपको 8 मुहावरे दिए जाएंगे, उसमें से आपको 5 करना है, प्रत्येक मुहावरे 2 नंबर का होगा। एक नंबर आपको किसमें मिलेगा, एक नंबर उसका जो मुहावरे का अर्थ होगा और एक नंबर उसके प्रयोग पे होगा। तो इस चीज को आप समझना, और यहां से भी नंबर उठाना थोड़ा आसान हो जाता है। विभिन्न शब्दों के लिए एक शब्द, इसे केवल आपको एक शब्द में लिखना है। टोटल आपके पास कितने होंगे, टोटल आपके ये 10 रहेंगे और 10 का आपको लिखना है। ऐसे ही वाक्यों का शुद्धिकरण, ये थोड़ा सा टफ होता है, यहाँ पे थोड़ा सा आपको ग्रामर में पकड़ मजबूत करना है। पर्यायवाची तथा विलोम, ये 5 अंक का होता है, हो सकता है 2 पर्यायवाची 3 विलोम, या सारे विलोम पूछ ले या सारे पर्यायवाची पूछ ले, ये पेपर के पैटर्न पे डिपेंड करता है। और ज्यादा चांस है 2 पर्यायवाची और 3 विलोम या 3 पर्यायवाची और 2 विलोम आपसे पूछा जाए। तो अब सबसे बड़ी बात है कि जब हमें यह पता है कि इसे पढ़ना है, तो ज्यादा से ज्यादा मेहनत, पहला क्वेश्चन आता है कि आपको हिंदी में ज्यादा पढ़ना है या फिर आपको जीएस। देखो मैं तो आपको ये बोलूंगा कि पढ़ना आपको दोनों है, क्योंकि आपको दोनों नंबर से ही मेरिट बनेगी। और जो पहली मेरिट बनेगी इसे आपको समझना भी यही है कि पहली जो मेरिट बनेगी ये जो 200 नंबर है, मतलब जीएस का अगर हम 100 नंबर बोलें और ऐसे ही अगर हम हिंदी का 100 नंबर बोलें, ठीक है, हिंदी का 75 नंबर बोलें और एस्से यानी कि निबंध की बात करें, हिंदी निबंध है, इसमें हिंदी एस्से होगा, इसका 25 नंबर है, ठीक है, इसका समग्र रूप से 200 पे आपकी मेरिट बनेगी, 200 नंबर पे। और जो आपके सेकंड स्टेज के लिए मतलब स्टेनो के लिए बुलाए जाएंगे, लगभग 10 गुना बच्चे बुलाए भी जाएंगे और लगभग इस बार 700 से ज्यादा पद भी आ रहे हैं, मतलब 7000 बच्चे लगभग स्टेज 2 के लिए बुलाए जाएंगे। और 7000 बच्चे अगर इसमें देखा जाए तो फॉर्म भी लगभग पीसीएस की वैकेंसी है और लिखित परीक्षा है तो 4, 4.5 या 5 लाख मैक्सिमम फॉर्म पड़ेंगे, इससे ज्यादा फॉर्म पड़ते नहीं है। बट अगर आप फिर भी लेके चलो 4 से 5 लाख के बीच में अगर फॉर्म पड़ता है, एक हाईएस्ट संख्या बता रहा हूं, इससे कम ही रहेगा, इससे ज्यादा नहीं जाएगा, तो 4 से 5 लाख में आपके 7000 रहेगा। इसका मतलब अभी भी देखा जाए तो जो इसका कंपटीशन है वो कम नहीं है, अच्छा खासा कंपटीशन है। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे मेरिट भले ही हाई चली जाए, यहाँ पे मेरिट हाई चली जाए क्योंकि 10 गुना के भी आप पे लेगा, लेकिन जो आपका दूसरा स्टेज होता है स्टेनो, इसके बाद से मेरिट अचानक से बहुत ज्यादा नीचे गिरती है क्योंकि बहुत कम बच्चे ही स्टेनो में पास हो पाते हैं। तो ऐसे बच्चे जिनको स्टेनो आती है वो एक भी चांस ना छोड़िएगा, एक भी सेकंड अपना बर्बाद ना करिएगा इस तैयारी को करने में, इस परीक्षा को निकालने में। और टीम Pariksha Plus, जैसा कि आपसे मैं पहले भी बताया था, बहुत सारे बच्चे यूपीएसआई एएसआई का जो स्टेनो वाले परीक्षा था उसमें से बाहर हुए थे, बहुत सारे बच्चे इलाहाबाद हाई कोर्ट में बाहर हुए थे। और मैं तभी बोला था बच्चों निराश मत होइए, एक साल के अंदर आपको इससे ज्यादा अच्छी जगह पहुंचना है और शायद हमारी और आपकी दुआ भी काम आ रही है। और इतने ज्यादा संख्या में पद स्टेनो के लिए, वो भी यूपी के लिए, वो भी सेक्रेटरीट लेवल के गेस्टेड ऑफिसर के 4800 ग्रेड पे के, मतलब सब कुछ विन विन सिचुएशन की है, सब कुछ बहुत बेहतरीन है। और ये किसी स्टेनो के लिए मैं बोल रहा हूं ना कि किसी कलेक्टर से कम नहीं होता है, वही रुतबा होता है। एक स्टेनो को ऐसा लगता है कि कम मेहनत में वो डीएम बन गया है, वो सब कुछ मिलता है, सब कुछ मिलता है। तो आपको इसे छोड़ना नहीं क्योंकि फाइनल मेरिट बहुत कम जाती है। मैं तो ये भी बोलूंगा कि जो बच्चे स्टेनो नहीं आते वो भी आप तैयारी स्टेनो का सीख सकते हो तो सीख लो, इससे अच्छा चांस जीवन में कभी मिलेगा नहीं। और अभी आपको ये पेपर फाइनल होते होते, स्टेनो होते होते अभी आपको लगभग एक साल मिलेगा। एक साल बहुत ज्यादा ऐसा तो नहीं कि बहुत समय है, लेकिन अगर आप अच्छा खासा प्रैक्टिस करोगे तो एक साल में स्टेनो हो सकता है पास करने लायक पहुंच भी जाओ, और अगर चांस मिल गया तो कर भी ले जाओगे। ये मैं सारे बच्चों को बोलता हूं। इसके बाद जो तीसरा स्टेज आता है, तीसरे स्टेज आता है आपका कंप्यूटर का। कंप्यूटर में आपको क्योंकि प्रैक्टिकल नॉलेज होगा तो वो आपको इतना आप क्लियर करो प्रैक्टिकल नॉलेज, ये तो आपको मैं क्लियर करवा दूंगा, परेशान मत हो। आशीष सर इतनी जबरदस्त तरीके से आपको ये प्रैक्टिस कराएंगे कि सब कुछ मजा आ जाएगा। पूरा आपको इंटरेक्टिव वे में, पूरा प्रैक्टिकल वे में आपको पूरी क्लास बताएंगे, ये भी नहीं कि क्वेश्चन के फॉर्म में। अब सबसे बड़ी बात आती है कि हमें जब ये पता चल जाता है कि भाई हमें जीएस पढ़ना है, हमें हिंदी में क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तो हम तैयारी करें कैसे। देखो तैयारी का एक मूल मंत्र समझिएगा, ये पेपर आपका डिस्क्रिप्टिव है और डिस्क्रिप्टिव तरीके से ही आपको इस पेपर को हैंडल करना है, मतलब कि आप जितना इस पे अभ्यास कर लो। इसीलिए टीम Pariksha Plus आप लोगों के ये बाकी पेपर हैं जो हिंदी शॉर्ट हैंड वाले हैं, ठीक है, और ये ऑप्शनल पेपर है, पेपर 5, 6, 7 ये ऑप्शनल पेपर होते हैं इंग्लिश वाले, इनके लिए अलग से अलाउंसेस मिलते हैं। खैर वो छोड़िए, वो आपको पैटर्न अलग से बता ही दिया गया, वहां पे आप देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन लिंक में वीडियो है, डिस्क्रिप्शन वीडियो लिंक है। अभी यहां पे देखें तो ये जो कोर्स अभी Pariksha Plus के द्वारा ये कोर्स आपके लिए बहुत बेहतरीन लॉन्च किया गया है और इस कोर्स को हमने एकदम अलग यूनिक तरीके से लॉन्च किया है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे जो रेगुलर कोर्स होते हैं उनकी तरह है, ये बहुत ही अच्छा है। इसमें क्या आपको विशेषता है मैं आपको बता दूं। जैसे आपका जीएस का पेपर है तो जीएस के पेपर में आप देख रहे हो, जीएस के सेगमेंट में आपका डिवाइड जो है वो 50 क्वेश्चन आपका जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर्स है, 40 क्वेश्चन आपका कोर जीएस और 10 क्वेश्चन मैथ का है। तो आपकी तैयारी भी इसी हिसाब से करवाई जाएगी। जैसे ये जो आपका 50 क्वेश्चन आपका जनरल अवेयरनेस वाला पार्ट है, क्योंकि इसमें आपको ज्यादा पढ़ना नहीं होता है, इसमें आपको ज्यादा फैक्ट्स रटने होते हैं और ज्यादा आपको प्रैक्टिस करना होता है। तो टीम इस पूरे कोर्स में करेगी क्या कि डेली बेसिस पे टारगेट बेस, डेली बेसिस पे प्रत्येक टॉपिक पे ये टारगेट बेस आपको डेली टारगेट है ना, डेली टारगेट का एक क्या कराएगी, क्विज कराएगी इसमें। और ये क्विज आपका 10 question, 20 question, 30 question, even 50 question का भी हो सकता है, जो आप Pariksha Plus ऐप पे दोगे। और उसके बाद आपको इसकी व्याख्यात्मक हल की पीडीएफ भी दी जाएगी और जहां पे आप गलती करते हो उसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताया भी जाएगा, कहां पे आपसे गलतियां होती हैं और क्यों गलती यहाँ पे नहीं करनी है। दूसरा पार्ट जो आपका जीएस है 40 क्वेश्चन, इसके लिए proper concept classes plus practice दिया जाएगा। जैसे यूपी जियो की क्लास, यूपी ज्योग्राफी, ये पूरा रमन सर आपको बहुत अच्छे से कवर कराएंगे। पूरी हिस्ट्री की क्लास, इवन मैंने स्ट्रेटजी में मॉडर्न इंडिया बोला है, बट आपको पूरी हिस्ट्री पढ़ाई जाएगी, आपको मॉडर्न इंडिया ज्यादा अच्छे से पढ़ना है बस। पूरी हिस्ट्री आपको आशीष सर पढ़ाएंगे, मिडिवल, एंशिएंट और पूरा का पूरा आपको मॉडर्न। ऐसे ही पॉलिटी आपको यहाँ पे रमन सर ही कवर कराएंगे। साइंस पूरा का पूरा मैं आपको कवर कराऊंगा, इवन साइंस के साथ साथ मैथ्स भी आपका मैं पूरा, तो 20 क्वेश्चन आपका मैं कवर करवा दूंगा, लगभग आपका 20 क्वेश्चन रमन सर कवर करवा देंगे। इसमें जो जनरल ज्योग्राफी बचेगा उसमें भी आपको क्या पढ़ना है वो भी बता दूं। ज्योग्राफी में आपको सब कुछ नहीं पढ़ना है, आप केवल इंडिया का पॉलिटिकल मैप पढ़ लो, इंडिया की आप फिजियोलॉजी पढ़ लो, उसके बाद इंडिया के आप क्या पढ़ लो, इंडिया के भूप्रदेश पढ़ लो। इसके अलावा ज्यादा पढ़ना है तो ड्रेनेज सिस्टम पढ़ लो, बस। इससे ज्यादा आपको इंडिया के बारे में नहीं पढ़ना है। मतलब इंडिया की जो भारत की स्थिति है, भारत का जो विस्तार है अक्षांशीय और देशांतर रूप में, या फिर और बोल लो तो भारत का जो भूप्रदेश है उनके बारे में पढ़ लो, कहां पे पहाड़ है, कहां पे पर्वत है, कहां पे आपके पासेस हैं, ये सारी चीजें पढ़ लो। और उसके बाद आप ड्रेनेज सिस्टम पढ़ लो। इतना पढ़ लेते हो, कितने स्टेट हैं, उनकी इंटरनेशनल बाउंड्री और ये सारी चीजें अगर कवर कर लेते हो तो इससे ज्यादा ज्योग्राफी में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। मतलब आपको क्या नहीं पढ़ना है, आपको मृदा नहीं पढ़ना है, आपको जलवायु नहीं पढ़ना है, आपको पर्यावरण नहीं पढ़ना है, इसमें आपको बहुत ज्यादा यूपी का सॉरी इंडिया का सेंसस नहीं पढ़ना है, पढ़ना है तो आपको यूपी का सेंसस पढ़ना है क्योंकि ज्योग्राफी यूपी के ज्यादा पूछी जाएगी। तो इस हिसाब से आपको ज्योग्राफी में भी ज्यादा नहीं है, बट जो मेन पार्ट है ज्योग्राफी का वो मैं आपको अलग से कवर करवा दूंगा। तो इसके आपकी कॉन्सेप्ट प्लस कोर क्लासेस बहुत अच्छे से दी जाएंगी, इसके सारे प्रॉपर नोट्स दिए जाएंगे, इसके भी नोट्स दिए जाएंगे और इसकी प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी। डेली बेसिस पे आपको कुछ वर्ड्स दिए जाएंगे, कुछ आपको एब्रीविएशन दिए जाएंगे, कुछ आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे। और सबसे बड़ी मैथ्स की तो आपकी पूरी प्रैक्टिस क्लास और कोर क्लास इसमें तो मैं आपको कंडक्ट कराऊंगा। सबसे अच्छा जो यूनिक फीचर है इसमें हिंदी के लिए है। हिंदी में क्योंकि ये डिस्क्रिप्टिव है तो पूरा बैच आपका डिस्क्रिप्टिव पैटर्न पे चलेगा। मतलब ये कि आपका टाइम टेबल के हिसाब से अभी 8वां निबंध को हटा दिया जाए तो इन 7 टॉपिक को सप्ताह के सातों दिन, सोमवार को आपका गद्यांश का एक प्रश्न, मंगलवार को संक्षेपण का, और उसके बाद अगर देखा जाए तो तीसरे दिन बुधवार को आपका पत्र के जो टेस्ट होगा, चौथे दिन आपको मुहावरे का, पांचवें दिन आपको विभिन्न शब्दों के लिए एक शब्द का, छठवें दिन आपको वाक्यों के शुद्धिकरण और पुनः आपको संडे का पर्यायवाची तथा विलोम। इस हिसाब से आपको क्या कराया जाएगा, एक शेड्यूल दिया जाएगा। शेड्यूल में सुबह 10 बजे आपको क्या दिया जाएगा, एक प्रश्न दे दिया जाएगा। जैसे सपोज करो कि अपठित गद्यांश है तो आपको 2 गद्यांश दे दिए गए। अब आपको क्या करना होगा, अपने कॉपी में इसे लिखना होगा। वो कॉपी आप जमा करोगे, कहां जमा करोगे, जहां पे आप ग्रुप जुड़ोगे या फिर Pariksha Plus ऐप पे ऐसा फीचर होगा कि आप डायरेक्ट अपलोड कर पाओ अपनी कॉपी को। उस कॉपी को आपको क्या किया जाएगा, वहां पे रिव्यू किया जाएगा, उसको रिमार्क दिया जाएगा और शाम को इसके लिए एक स्पेशल सेशन खोला जाएगा वीडियो के माध्यम से और वहां पे बताया जाएगा कि किस बच्चे ने कहां पे क्या गलती की है, कहां पे गलती नहीं करनी थी, इसका सही उत्तर क्या है, और उसके बाद उसका पीडीएफ भी आपको रात में दे दिया जाएगा। तो सुबह से लेकर शाम तक आप देखो तो हिंदी की आप खुद प्रैक्टिस करोगे, आपके साथ हमारी फैकल्टी प्रैक्टिस करेगी। कहने का मतलब कि आपका पूरा का पूरा लगी रहेगी कि हाँ भाई कहां पे बच्चे गलती कर रहे हैं, कहां पे रिमार्क्स उनका गलत जा रहा है, कहां पे वो पीछे रह जा रहे हैं, वो सारी चीजें आपको शाम में बताई जाएगी। तो ये कंप्लीट डेली बेसिस पे, मतलब एक ऐसा बैच है जो आने वाले जब तक आपका परीक्षा नहीं हो जाती, कोर्स कंप्लीट नहीं हो जाता, डेली बेसिस पे एक जुड़ाव रहेगा और बहुत बेहतरीन तरीके से कराया जाएगा। तो ये एक हाइब्रिड बैच है, मतलब video classes, live classes, recorded classes, notes और डिस्क्रिप्टिव सब कुछ आपको दिया जाएगा। और इसके अलावा समय समय पे हिंदी निबंध के स्पेशल टॉपिक, उनको कैसे करना है, उन पे स्पेशल डिस्कशन, सब कुछ आपका यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा। और सब इतना बेहतरीन चीज आपको ये सारी ही चीज अगर आप देखोगे तो मात्र अभी 1250, हालांकि इसकी फीस 5000 है और ये रियल फीस है, अभी केवल 75% मात्र 2 या 3 दिनों के लिए इसे दिया जाएगा। उसके बाद इसकी फीस 5000 ही जाएगी क्योंकि इसमें बच्चों बहुत मेहनत है। इसमें हिंदी सबसे ज्यादा मेहनत जो है आपके डिस्क्रिप्टिव का है और आपके साथ पूरी टीम लगी रहेगी। तो नो डाउट कि ये फीस इसीलिए थोड़ी सी महंगी है, बट स्टिल कि आपको कहीं ना कहीं शुरुआत में जो बच्चे हमसे पुराने बच्चे हैं जो ऑलरेडी जुड़े हुए हैं उनको ये ऑफर मिल जाए और 75% आपके साथ 1250 रुपए प्लस जीएसटी जीएसटी क्योंकि हमें भी देना होता है, इस कारण से लगा हुआ है। और ये भी सुरक्षा है भाई, मैं तो ये बोलूंगा आप तैयारी करो, कहीं से तैयारी करो, इतना मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं। इससे सस्ता बैच कोई संस्था निकाल ही नहीं पाएगी। 4000 5000 में सारे बैच मिनिमम निकालेंगे, और हो सकता है कुछ संस्थाएं 10-10 हजार में भी निकालें, क्योंकि इसमें डिस्क्रिप्टिव की मेहनत है और कोई कर भी नहीं पाएगा। तो इस कारण से प्रॉपर गाइडेंस के साथ, प्रॉपर नोट्स के साथ, नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार सभी classes video live plus recorded, Hindi पत्र और निबंध लेखन की विशेष क्लासेस, कंप्यूटर का terminal based class, sectional test, ये हम लोग तीसरे स्टेज में रखेंगे, इसको अभी नहीं रखा जाएगा कंप्यूटर का, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। इसमें कुछ ही क्लासेस आपकी रखी जाएंगी। बाकी डेली टेलीग्राम, कुछ टेलीग्राम या ऐप पे करवाएंगे, सभी टेस्ट की व्याख्या हल्की पीडीएफ, आपकी कॉपी चेकिंग, रिमार्क देना, सब कुछ आपका ये प्रॉपर आपका बैच होगा, एक कंप्लीट हाइब्रिड बैच होगा। तो अगर आप इस बैच से जुड़ना चाहते हो बच्चों तो अभी Pariksha Plus ऐप डाउनलोड करो, और Pariksha Plus ऐप अगर मैं आप में डाउनलोड है तो आप तुरंत ही कोर्सेज में जाओ, सबसे ऊपर APS मिलेगा। 75% अभी कोई डिस्काउंट नहीं लगाना है, ऑलरेडी इसकी प्राइस लेस करके रखी गई है। 2-3 दिन बाद इसकी प्राइस अपने आप बढ़ जाएगी, तब मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इसमें बहुत मेहनत है, ये बात आप जानते हो, वरना मैं ये बात कभी नहीं बोलता हूँ, हमेशा न्यूनतम शुल्क में लाने का प्रयास करता हूँ। इस बार भी ये न्यूनतम शुल्क में ही मैं लाया हूँ कि और किसी भी संस्था के पास जाओगे उससे कहीं ज्यादा आपके साथ लगातार 3-4 महीने के दैनिक रूप से आपके साथ जुड़ के और आपके साथ आपको आपके मंजिल तक पहुंचाने का एक जो हम लोग जिम्मेदारी लिए हैं, और इस जिम्मेदारी को बहुत अच्छी तरीके से हम निभाएंगे भी। अन्य आपका कोई प्रश्न है या कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ऐप अगर आप इंस्टॉल नहीं किए हो तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक है, वहां पे जा सकते हो। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और अपने हित मित्र दोस्तों को भी बताइएगा कि Pariksha Plus बहुत बेहतरीन बैच चला रही है, अपनी तैयारी कर सकते हैं तो यहाँ पे जुड़े। और अगर आप यूपीएसआई, एएसआई इन सब की परीक्षा में जुड़े हो तो आपको कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। क्वालिटी के बारे में जानते हो, हमारे त्याग के बारे में जानते हो, हमारी मेहनत के बारे में जानते हो। तो हम लोग फिर से अब मिलेंगे कोर्स में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।